राधे राधे मेरे सभी दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए घर पर ही गुलाल बनाने का बिल्कुल हर्बल वाला तरीका बता रही हूँ, यानी कि केमिकल फ्री। तो सबसे पहले आपको चाहिए कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट। तो ये दोनों ही दिखने में एक जैसे ही होते हैं, बट इनमें थोड़ा डिफरेंस होता है। तो मैंने यहाँ एक कटोरी ले लिया है अरारोट और यहाँ पर हमने ले लिया है बीट रूट। तो एक मीडियम साइज़ का बीट रूट यानी चुकंदर लेना है और इसे छीलना विलना कुछ नहीं है, ऐसे ही आप कद्दूकस कर लो। मैं आपको दो तरीके बता रही हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ आपको कद्दूकस करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने चुकंदर को कद्दूकस कर लिया है और इसमें अब डाल देंगे आधा कटोरी पानी और अच्छे से रगड़ रगड़ के इसका सारा जो कलर है चुकंदर का वो निकाल लेंगे। तो एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका है कि आप मिक्सी में भी पीस सकते हो, तो उसके लिए आपको ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लो। तो इन केस अगर आपके पास मिक्सी नहीं है या किसी वजह से मिक्सी चल नहीं पा रही है तो आप कद्दूकस से भी काम कर चला सकते हो। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी में पीस लिया है, छन्नी के थ्रू छान लेंगे। पानी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे कि बहुत ज़्यादा ही पानी भर दिया, क्योंकि उतना फिर वो हल्का हो जाएगा, कलर उतना अच्छा नहीं मिल पाएगा। और चुकंदर का जितना ये अब फाइबर बचा है ना छन्नी में, इसे आप फेंके नहीं, इसे आप रोटी यानी आटे के साथ में गूंद लें और पराठा या रोटी बना सकते हैं इससे। तो यहाँ पर ये हमें मिल गया है जूस, इसमें हम डाल देंगे कॉर्नफ्लावर यानी सॉरी अरारोट। और अरारोट से ही जो गुलाल है वो बनता है जो मार्केट में आप देखते हो, बट उसमें जो कलर्स होते हैं उसके लिए उसमें जो है डाला जाता है केमिकल्स। और खुशबू जो आप देखते हो, खुशबू के लिए कई सारे फ्रेगरेंस का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप घर पर अगर खुशबू जैसे इसमें लाना चाहते हो तो इसमें आप गुलाब जल वगैरह डाल सकते हो, या जैसे एसेंशियल ऑयल्स होते हैं उनकी कुछ ड्रॉप्स मिला सकते हो। बट कई बार वो घर पे नहीं होते हैं तो मैं आपको एकदम बेसिक वाला तरीका यहाँ बता रही हूँ। पानी में हमने अच्छे से घोल लिया है, अगर आपको थोड़ा आटा कम लगे तो आप इसमें डाल देना, लेकिन बहुत ज़्यादा मत डालना, नहीं तो कलर नहीं आएगा। फिर अगर पानी के हिसाब से आप आटा डालोगे ना तो फिर बहुत हल्का बनेगा ये। अच्छे से मिला लेंगे, एक बड़ी सी थाली ले लेंगे, उसमें इसे हम इस तरीके से फैला देंगे। तो मैंने यहाँ पे पिंक कलर का बनाया है, तो चुकंदर लिया है। आप येलो कलर बनाना चाहते हो तो टर्मरिक यानी हल्दी का यूज़ कर सकते हो, या फिर गेंदे के फूल को गर्म पानी में बॉईल कर सकते हो, थोड़े से पानी में उससे पीला कलर मिल जाएगा। और हरा वाला बनाने के लिए आपको पालक के रस का यूज़ करना है। तो इसे मैंने धूप में सुखा लिया है और ये इतनी ज़्यादा धूप है कि ये 30 से 40 मिनट में ही सूख कर तैयार हो गया है। तो देखो कुछ ऐसे ये चटक जाएगा, तो हम इसे चम्मच की सहायता से स्क्रैच कर लेंगे। और आप देख सकते हो अभी आपको ये लग रहा होगा कि ये कैसा है, कैसा ऐसा है, तो अभी आ, आगे आप देखते जाओ बहुत ही बढ़िया तरीके से, जैसे मार्केट से आप लाते हो वैसे ही बन करके ये तैयार हो जाएगा। अब हमें एक मिक्सर ग्राइंडर लेना है और इसमें हम डाल देंगे ये जितना भी खुरचन है। आप चाहें तो इसे थोड़ा-थोड़ा दो बार में भी कर सकते हो, तो बहुत ही अच्छे से ये पीसेगा। तो मैंने भी दो बार में पीसा है क्योंकि एक बार में ये फैल रहा था। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से जो है बढ़िया चिकना हमने पीस लिया है दो बार में मिक्सी चला के अच्छी तरीके से और यहाँ पे मैं आपको डाल के दिखा रही हूँ। कितना बढ़िया हमारा जो Homemade Gulal है वो बन के तैयार हुआ है, क्योंकि मैं भी पिछले कई सालों से हर्बल वाले गुलाल ख़रीद के लाती हूँ, बहुत ही महंगे मिलते हैं और साथ ही साथ में जो herbal gulal है ना उसके कलर भी उतने चटक नहीं होते हैं। तो ये भी हमारा एकदम प्योर herbal gulal बन के तैयार हो गया है और ये अच्छे से आपने इसे सुखाना है, हल्का सा गीला रहेगा तो हाथों में नहीं लगेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कर देना।